हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत एक वार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल फार्मा एमसे की वब पे दोस्तों डिस्स भी फार्मासिस्ट वेकंसी दोजाद 24 से रिलेटेड डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में और जो ऐसा किया मेरा थंबिल देख रहे होंगे क या ओनली भी फार्मा केंडिडेट इलिजिवल होंगे सारा सब कुछ डिटील में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में तो चलिए फ्रेंट्स भी ना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो करने से पहले दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट करें त यह सिस्वी जो की दिल्ली सब ओर्डिनेट सर्विस सेलक्षन बोर्ड है उसकी तरफ से फार्मासिष्ट की 388 पोस्ट पे फार्मासिष्ट की भरती एनाउंस हुई है 318 पोस्ट पे ठीक है तो उसमें फ्रेंड जन्नल OBC, HTSC, EWS अच्छी खासी बेकंसी यहां पर है तभी 318 बड़ी बेकंसी यहां पर देखने को मिली है तो इसकी जो बेकंसी यह 2018 में आई थी ठीक है फ्रेंड नोटिफिकेशन आया था और इसका एक्जाम 2019 में हुआ था और अब 2024 में आया है और इसका एक्जाम तो फ्रेंड 2024 2024 में ही होगा ठीक है तो इसकी जो eligibility criteria था उसमें फ्रेंड ऐसा था कि जो 2018 में नोटिफिकेशन आया था उसमें इन्होंने केवल V-form candidate को eligible माना था ठीक है V-form candidate फ्रेसर candidate बिद रजिस्टर्ड फार्मसिष नाप लोग होने चाहिए ठीक है तो क्या सर यहां पर आप यह कह सकते हैं कि 2024 में जो 318 पोस्ट पे वेकिंसी आई है इसमें only V-form candidate ही eligible होंगे देखे ऐसा कहना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है क्योंकि चीज़ें बिल्कुल बदल चुकी है 2019 और था 2024 और है जो यहां पर भरती की परकिरिया रहती है वो सेम रहती है मैं आप लोगों की बात सेगरी candidate भी eligible होने चाहिए यहां पर क्योंकि जो है गवर्मेंट की भी ऑफिसियल तोर पे सेंट्रल गवर्मेंट या कहीं भी PCI से आप जो है कंफर्म कर लेजिए minimum qualification जो रहती है एक फार्मस्ट बनने के लिए बो डी फॉर्म ही रहती है तो डी फॉर्म तो eligible होने चाहिए और अग कर अपना सीधा जो है पढ़ाई पर फोकस कीजिए और देखे फ्रेंड अभी आज तारीक हो गई है आपकी 30 जनवरी और आज से ठीक 12-13 दिन बाद यानि की 13 जनवरी को आपको फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे उससे पहले ही जो है official notification पूरा notice आप लोग के सामने होगा जो कौन से candidate eligible हैं और कौन से candidate eligible नहीं है तो मेरा जहां तक मानना फ्रेंड दोनों candidate eligible होंगे जिन लोगों ने अपना registration अभी तक नहीं कराया या मालिया कर देता हूं जब तक official notification आप लोगों का नहीं आ जाता है ठीक है जो आपको चार से पांच दिन में देखने को मिल जाएगा उससे पहले आप लोग इदर उदर की बातों पर ध्यान ना देकर अपना सीधा पढ़ाई पर फोकस कीजिए एक बार official notification आ जाएगा उसके बाद आ वहां पर आगे हैं लोगों को क्या करना है अगर डिपलोमा वाले कंडिडेट युलीजबल नहीं होते हैं खलाल मेरे हिसाफ से डिपलोमा ऑन डिगरी दोनुने कंडिडेट इलीजबल होंगे तो चलिए फ्रेंड आज की वीडियो में हम लोग इतना इतना ही रखते हैं मिल